Happy Diwali to all of you. मेरे और मेरे परिवार की तरफ से आप सबको दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं, हार्दिक शुभकामनाएं। दिवाली एंजॉय करें लेकिन सेफली, और अपना ध्यान रखें। और देखिए ये क्लिप है एक्चुअली पहले का, मतलब पहले मैं जब साफ़ सफाई में लगी थी, अभी तो फ़िलहाल मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ। लास्ट वीडियो आप सबने देखा होगा तो आप सबको पता होगा कि मैं अभी कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ, कुछ भी घर में ऐसा कुछ हो नहीं रहा है कि मैं रिकॉर्ड करूँ और आप सबके साथ में शेयर करूँ। ये वीडियो मेरे पहले के हैं, जैसा कि आप सबको पता है, मैंने लास्ट वाले वीडियो में आप सबको बताया है कि मैं अभी कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ और कुछ भी नहीं कर सकती, अभी ऐसा कुछ हो नहीं रहा है जो मैं आप सबके साथ में शेयर कर सकूँ। तो ये सारे वीडियो मेरे पहले के हैं जो मैं आप सबके साथ में अभी शेयर कर रही हूँ। जब मैंने घर की साफ़ सफाई निकाली थी तो तब मैंने रिकॉर्ड किया था, आप सबके साथ में शेयर करने के लिए ही रिकॉर्ड किया था, बट मैं एडिट नहीं कर पा रही थी, तो इसलिए मैं आज शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ में। जैसा कि मैंने बताया कि हाँ, सफाई मेरी ऑलमोस्ट डन हो गई थी, मतलब ये kitchen का छोड़ के, बट अभी kitchen का भी मैंने थोड़ा बहुत कर लिया है। मैंने शूट नहीं किया क्योंकि क्या ही शूट करना अभी इस दौरान, तो इसलिए मैंने शूट नहीं किया, बट kitchen का भी थोड़ा बहुत मैंने कर लिया है। और दिवाली तो हम मना ही नहीं सकते इस बार, क्योंकि आप सबको पता है रीज़न कि हम नहीं मना सकते इस बार, कुछ भी नहीं कर सकते, अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है इस वजह से, अभी चार पाँच दिन ही हुए हैं ऐसा, तो कुछ भी नहीं हो सकता घर में। तो बस ये वीडियो पहले का था तो इस वजह से मैं आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ। मैं नहीं तो कौन बे, बोल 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 कौन बे, सुना तो ऐसा हुआ ही नहीं कि
ए मम्मी मैंने सुना है पूरा।
हैं?
मैंने सुना है।
ऐसा हुआ ही नहीं कि सुने नहीं, इतने ट्रेंडिंग में है ये।
मम्मी ए मैंने सुना है।
ऐसा आपने सुना है? हैं?
वो तो वायरल हुआ है।
वायरल <laughs> अच्छा ऐसा है क्या?
तो हाँ तो
वायरल हुआ? वायरल का मतलब पता चलता है क्या हुआ है?
पता है पूरी दुनिया में फैल जाता है।
क्या? ओहो ओ पूरे
सबसे मोबाइल में आने लगा।
ऐसा क्या?
मम्मी मम्मी देखो ये पढ़ के बता रहा देखो देखो ओए ओए।
हम्म नंबर्स लिखे हैं।
कुछ आ रहा है समझ में?
हैं?
कुछ समझ में आ रहा है? मेरी दादी का फ़ोटो साफ़ करो।
दादी का फ़ोटो पापा ने ऑलरेडी साफ कर दिया बेटा।
सुबह सुबह ही कर देते हैं।
हाँ।
हुआ यार।
और साफ़ सफाई में ना हालत ख़राब हो जाती है। आप देखिए कैसे बिखरा पड़ा है पूरा घर मेरा। और जाले वाले अच्छे से मतलब एकदम डीप क्लीनिंग जो बोलते हैं वो करना पड़ता है दिवाली में। अब हमें ऐसे तो नहीं कुछ पता होता ना आगे क्या होने वाला है, तो हम तो अच्छे से तैयारी में लग जाते हैं कि हाँ भाई बस सब कुछ अच्छे से करें। तो देखिए कैसे फैला हुआ है। और एक्चुअली मेरा साफ़ करने का तरीका ऐसा है ना कि मैं थोड़ा बहुत तो फर्नीचर इधर उधर करती हूँ तो ही मुझे, मुझे दिल मतलब मेरे मन को तसल्ली होती है कि हाँ साफ़ सफाई हुई है। एज इट इज़ सामान मैं रख देती हूँ तो ऐसा लगता है कि कुछ किया ही नहीं है, मतलब जहाँ पे जो चीज़ें हैं वहीं अगर मैं रख देती हूँ मतलब थोड़ा बहुत मैं फर्नीचर का, बेड का और टेबल वगैरह का, सोफे वगैरह का डायरेक्शन चेंज कर देती हूँ, इधर तो कर देती हूँ। उसके बाद मैं साफ़ सफाई करती हूँ और ऐसा करने से मेरे मन को तसल्ली मिलती है, मुझे खुद को संतुष्टि मिलती है कि हाँ भाई, और थोड़ा सा लुक चेंज हो जाता है ना रूम का आपका तो वो अलग दिखता है, आपको लगता है कि हाँ आपने कुछ किया है। और चीज़ों को हम एज it is रख देते हैं मतलब जैसे साफ़ सफाई करके उसके जगह पे ही रख देते हैं तो बस साफ़ साफ़ दिखता है, कुछ अलग नहीं दिखता है, लुक चेंज नहीं होता है रूम का। तो मैं जब भी डीप क्लीनिंग करती हूँ या दो तीन चार महीने में ऐसे मैं करती रहती हूँ। इससे क्या होता है ना, आपके रूम का लुक जो है ना चेंज हो जाता है तो आपको थोड़ा सा अलग अलग फील होता है अलग अलग लगता है तो अच्छा लगता है अपने घर में ऐसे मतलब थोड़ा सा अलग लगता है तो। करते रहना चाहिए अगर पॉसिबल हो तो। इसमें मेहनत है, नो डाउट <laughs> मेहनत तो बहुत ज़्यादा है। आप देखो मतलब मैं पूरी तरह से थक गई थी इस दिन जिस दिन मैंने सफाई करी थी। और मैंने सब साथ में नहीं निकाला है, जैसे एक रूम का एक एक दिन निकाला, दूसरे रूम का दूसरे, ऐसे करके एक एक दिन करके मैंने साफ़ सफाई करी है, क्योंकि पूरा तो एक साथ होगा भी नहीं और करने वाली मैं अकेली, तो इसलिए मैंने अपने हिसाब से ही, अपने तरीके से ही मैंने साफ़ सफाई करी कि मुझे ही करना है, तो उस हिसाब से मैंने निकाला था। आज रेडीमेड खाना खाया जाएगा।
है ना मेरे को भी मन कर रहा है क्या खाएँगे?
मतलब रेडीमेड खाना खाया जाएगा, कुछ भी खाया जाएगा, बट बनाने की ताकत तो बचेगी नहीं, क्योंकि अभी तो हालत खराब हो गई है।
बताओ।
और ये क्लिप भी बहुत पहले का है और हम रिकॉर्ड करते हैं तो आ, मतलब शेयर करने की इंटेंशन से ही हम रिकॉर्ड करते हैं कि हमें शेयर करना है आप सबके साथ में। तो ये वीडियो मेरा पहले का बना हुआ है। अभी तो जैसे आप सबको पता है कि मैं ऐसी सब चीज़ें नहीं बना सकती और बन भी नहीं रहा है, तो बस ये पहले का वीडियो है जो मैं आप सब साथ में शेयर कर रही हूँ। मैं एक्चुअली बनाने वाली हूँ आलू का पराठा बहुत ही अलग तरीके से। आलू का पराठा तो काफ़ी टाइम मैंने शेयर किया हुआ है आप सबके साथ में, बट ये तरीका आप सबको देख के हैरान हो जाओगे आप सब। आप देखिएगा कैसे मैं बना रही हूँ। सब कुछ सेम ही रहता है, जैसे हम आलू का मसाला तैयार करेंगे और आटा वगैरह सब लगा लेंगे, बट जो बनाने का तरीका है ना, जो हम स्टफ़ करेंगे आलू का पराठा, उसको बेल के मैं नहीं बनाने वाली हूँ। उसको देखिए आगे देखते रहिए कि मैं कैसे बनाने वाली हूँ। यहाँ तो फ़िलहाल मैंने आलू चढ़ा रखा है कि बॉयल हो जाए, दो से तीन सीटी लगा लूँगी आलू में, और उसके बाद मैं आटा लगा के रख देती हूँ ताकि वो थोड़ा सेट हो जाए। और आप सबकी दिवाली की तैयारी कंप्लीट हो गई होगी। आज तो दिवाली है, जबकि वीडियो में एडिट कर रही हूँ, तो आप सब दिवाली इंजॉय करें और मतलब सावधानी से पटाखे वटाखे जलाएं और परिवार के साथ मनाएं, अपनों के साथ में मनाएं। जो खुशियाँ अपनों के साथ में है ना, वो कहीं नहीं है। तो अपने परिवार के साथ में दिवाली मनाएं और खुश रहें। आपके आप सबके लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आए, हर तरह का अंधकार दूर हो, हर तरीके का अंधकार, यानी आप समझ सकते हो वो अंधकार अज्ञानता का हो सकता है, फाइनेंशियली हो सकता है, या किसी चीज़ का भी अंधकार हो, वो सारे अंधकार दूर हों और आपके जीवन में रोशनी ही रोशनी हो, उजाला ही उजाला हो, खुशियाँ ही खुशियाँ हों। मेरी बस यही कामना है भगवान से, माता रानी से। और देखिए यहाँ मैं मसाले की तैयारी कर रही हूँ। एक्चुअली मैं थोड़ा सा यूनिक तरीके से बनाने वाली हूँ। यहाँ पे देखिए मैं लहसुन और हरी मिर्च को आ, मैं ग्रेट कर लूँगी, चॉप कर लूँगी, ग्रेट नहीं कर लूँगी, मैं चॉप कर रही हूँ यहाँ पे। और प्याज को मैं कट करके यूज़ करने वाली हूँ, प्याज को मैं चॉप नहीं करूँगी। और जैसा कि मैंने बताया कि मैं प्याज कट करके यूज़ करने वाली हूँ तो जब से मैंने ये तरीका अपनाया है ना प्याज कट करने का, यानी पूरे ही प्याज में, होल प्याज में आप छोटे छोटे कट लगा देते हो और उसके बाद में उसको कट करते हो, बहुत ही फ़ाइन कट होता है ये, बहुत ही बारीक कट हो जाता है इससे और हमें टाइम भी नहीं लगता, मतलब बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। मैं सच में बता रही हूँ कि जब से मैंने ये तरीका अपनाया है ना, तो मैं तो मतलब टुकड़े टुकड़े करके छोटे छोटे कट नहीं करती, उसमें खासा टाइम भी लग जाता है और वो बारीक भी नहीं होते हैं। और ये ना मैंने चाट के जो ठेले होते हैं ना, वहाँ मैंने देखा था, क्योंकि जो चाट वाले भैया होते हैं ना, वो लोग ऐसे ही कट करते हैं, वो छोटे छोटे टुकड़े कट करके नहीं कट करते क्योंकि उनको टाइम लग जाएगा, और ऐसे कट करते हैं तो बहुत आसानी से बहुत बारीक कट हो जाता है, बहुत कम समय में कट हो जाता है। तो मैंने देखा था और जब मैंने शुरुआत करी थी मतलब ऐसे कट करने की, तो बहुत थोड़ा टाइम लगता था कट करने में, बट अभी मुझे हैबिट हो गई इस तरीके से, तो <laughs> शायद मैं लाइफ में ठेले भी लगा लूँ चाट वाट के, क्योंकि ज़्यादातर कटिंग चॉपिंग में ही टाइम लगता है, तो <laughs> वो तो मेरी स्पीड अच्छी हो चुकी है, तो शायद मैं ऐसा भी कर सकती हूँ, जस्ट किडिंग। और यहाँ पे देखिए मैं <laughs> आलूओं को छील रही हूँ, आलू बॉयल हो गए हैं, बस छील रही हूँ। और मेरा कुकर भी जल गया, आप सबने देखा होगा, मैंने दिखाया आप सबको, क्योंकि मैंने पानी कम डाला था कि जल्दी से बॉयल हो जाए, और ज़्यादा पानी होता है ना तो एक्चुअली आलू ऑब्जर्व कर लेते हैं तो आलू के पराठे अच्छे नहीं बनते, यानी पिच-पिचे से बनते हैं, कहने का मतलब ये है। तो इसलिए मैंने आलू मतलब पानी कम डाला था आलूओं में, तो कुकर ही जल गया मेरा। उसमें फ़िलहाल मैंने पानी भर के छोड़ दिया है और उसको मैं बाद में साफ़ कर लूँगी। और क्योंकि जल्दी था इसलिए आप देखिए मैं गरम गरम ही छील रही हूँ, क्योंकि हम गृहिणी ऐसी ही होती हैं, हमें <laughs> हाथ जले या ऐसा कुछ भी अगर लेट होता है ना तो हमें ये नहीं पता चलता कि हाथ जल रहा है या पसीना निकल रहा है, क्या हो रहा है क्या नहीं। और यहाँ मैंने गैस पे रख दिया कढ़ाई, डाला है दो बड़े चम्मच तेल और इसमें मैं डालूँगी जीरा दो छोटे चम्मच। और आप चाहो तो इसमें अजवाइन भी डाल सकते हो, काफ़ी लोग ये जो अजवाइन भी डालते हैं, तो जिसको अजवाइन का टेस्ट पसंद हो ना तो वो तड़के में जैसे मैंने जीरा डाला ना तो आप अजवाइन डाल सकते हो, हींग डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे देखिए जीरा डाला, जीरा हो जाने के बाद में थोड़ा तड़क गया, उसके बाद ही मैंने यहाँ पे डाला है जो मैंने चॉप करके रखा है लहसुन और मिर्ची, तो उसको मैं पहले भून लूँगी, प्याज से पहले मैं भूनूँगी मतलब लहसुन और मिर्ची को। उसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए प्याज डाल दिया है जो बारीक कट करके मैंने रखा था, और बस इसे भून लेंगे अच्छे से हम। काफ़ी लोग कच्चा प्याज डाल के भी बनाते हैं, पर मेरे घर में पसंद नहीं करते। मेरे घर में मसाला भून के जो मैं बनाती हूँ बस वही पसंद करते हैं। तो और वो तरीका अच्छा भी है जो कच्चा प्याज और हरी मिर्च धनिया वगैरह मसाला वगैरह डाल के हम जो बनाते हैं ना, तो वो उसमें टाइम थोड़ा कम लगता है। क्योंकि जो अभी देखो आप मसाला भून रहे हैं तो उसमें टाइम तो दस मिनट का जाएगा, दस बारह मिनट का।
तो उसमें टाइम थोड़ा कम लगता है। तो अगर आपको वैसे पसंद है तो आप वैसे भी बना सकते हो, बट मेरे घर में ऐसे ही पसंद करते हैं मसाला भून के बनाना, तो बस मैं वही कर रही हूँ। और यहाँ पे देखिए फॉक की हेल्प से ना मैं आलूओं को मैश कर रही हूँ। मैशर से भी कर सकते हैं, बट ये तरीका मुझे बेस्ट लगता है। गरम गरम आलूओं को और ठंडा मत होने दीजिएगा, मतलब थोड़ा गर्म ही हो तो उसे आप फॉक से दबाते जाएंगे ना तो इसमें एक भी लम्स नहीं रहते, एक भी गुठलियाँ नहीं रहती, बहुत स्मूथ हो जाता है ये। और मैंने यहाँ पे मसाले भी ऐड कर दिए बातों बातों में, मतलब धनिया जीरा पाउडर थोड़ा सा और हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और इसमें मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। और उसके बाद में मैं डालूँगी यहाँ पे चाट मसाला। चाट मसाला डाल सकते हैं या फिर आमचूर पाउडर डाल सकते हैं, तो इससे बहुत ही अच्छा मतलब खट्टा खट्टा और चटपटा सा टेस्ट आता है आलू के पराठे में, तो ज़रूर डालें। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे मसाले अच्छे से भून गए हैं प्याज के साथ में, फिर मैं मैश किए हुए आलूओं को डाल रही हूँ। यहाँ मैं डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार, जितना भी हमें मसाले के लिए चाहिए तो उस हिसाब से मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ। मिला लूँगी अच्छे से सबको। और आप देख सकते हो धनिया पत्ती मैंने धोकर रखा हुआ था जो अब मैं कट कर रही हूँ। और कढ़ाई में डायरेक्ट मैं कट कर रही हूँ, अलग से कुछ ऐसे बर्तन वगैरह में नहीं कट कर रही क्योंकि जल्दीबाजी होती है ना, तो आप तैयारी साथ साथ में करते हो, ऐसा नहीं होता कि आप तैयारी करके रखो, साथ साथ आपकी तैयारी भी होती जाती है और बनाने का प्रोसेस भी होता जाता है। यहाँ पे देखिए मैंने पराठे बनाने स्टार्ट कर दिए थे, फिर मुझे याद आया कि मुझे रिकॉर्ड करना है, तो आप देख सकते हो साइड में पराठे हमारे बने हुए हैं। तो दो चार पराठे मैंने फिर रिकॉर्ड किए थे आप सबके लिए कि मैं दिखा पाऊँ। मैं ऐसे ही बनाती हूँ, मतलब मैं पहले थोड़ा सा बेल लेती हूँ एक छोटे रोटी के साइज़ का, उसमें मसाला भर फिल करती हूँ और उसके बाद में उस मतलब उसको अच्छे से दबा के सील कर लेती हूँ और उसके बाद में देखिए मैं कैसे बना रही हूँ। और स्टफ़ पराठे में ना जब तक अच्छे से मसाले भरे ना हो ना, जब तक मज़ा नहीं आता, चाहे वो आलू का हो, गोभी का हो, कोई भी स्टफ़ पराठा हो, तो जब तक उसमें मसाले अच्छे से ना भरे जाए ना, मज़ा ही नहीं आता फिर, भले वो फटे और फटता भी है, अगर आप मसाले अच्छे से भरोगे ना तो वो थोड़ा बहुत तो फटेगा ही फटेगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने हाथों से ही, मतलब बेलन में नहीं लगा रही हूँ, हाथों से ही कर रही हूँ क्योंकि मसाला मैं ज़्यादा भर के बनाती हूँ, हस्बैंड को ऐसे ही पसंद आता है। और पतला एक लेयर दिखता है मेरे <laughs> आलू के पराठे में या कोई भी स्टफ़ पराठे में, आटे का जो परत है ना बहुत ही पतला रहता है, खाली मसाले ही रहते हैं, आप समझ सकते हो। तो इसलिए थोड़े बहुत तो निकलेंगे ही जब हम मसाला ज़्यादा फील करते हैं तो। और यहाँ पे देखिए मैं इसको तवे पे डाल दूँगी और हाथों से ही फैलाऊँगी इसे मैं। और देखिए हाथों से फैलाते हुए कितना बड़ा हो जाएगा ये, आ, क्योंकि हम जब बेलते हैं ना और चकले से उठा के जब हम तवे पे रखते हैं ना तो फटने का डर रहता है वो, तो इसी वजह से मैंने इसको छोटे में ही तवे पे रख दिया है, हाथों से मतलब उसको स्टफ़ करके और तवे पे रख दिया और उस पर मैंने हाथों से दबा के फैला दिया है। और बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी बना था। और इस तरीके से आप बना सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप जो पराठे बनाते हो स्टफ़ करके बनाते हो और वो बेलने के टाइम में, बेलने के बाद में वो तवे पे रखने में टूट जाता है, ऐसा कुछ भी होता है, तो आप इस तरीके से बना सकते हो।
उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ आप सब लाइक किया करें। लाइक करने में कंजूसी ना करें। लाइक करने में आप सब बहुत कंजूसी करते हो, वीडियो तो देखते हो पर लाइक नहीं करते हो, तो प्लीज़ आप सब लाइक किया करें। और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर आप, आपको मेरी वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और बस बने रहें मेरे वीडियो के साथ में और सपोर्ट करते रहें। हम इसी के साथ मैं आज के वीडियो का मैं एंड करना चाहूँगी। सोचा तो बहुत कुछ था कि अच्छी अच्छी रेसिपी मैं आप सबके साथ में शेयर करती, मिठाइयों की और नाश्ते वास्ते की, बट ऐसा हुआ नहीं, जो सोचते वो होता नहीं है। बट कोई नहीं, अगले साल। और बस आप सब बने रहिए, सपोर्ट करते रहिए, अपना बहुत सारा ध्यान रखिए। और एक बार फिर से मैं बोलना चाहूँगी आप सबको दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। खुश रहें और बस इंजॉय करें दिवाली, लेकिन सावधानी से। बच्चों को पटाखे वटाखे ज़्यादा ना जलाने दें, क्योंकि अब बच्चों के साथ में रहें। जब अगर अगर पटाखे वो जलाते हैं तो उनके साथ में बड़ों का रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आप सब साथ में रहें, उन्हें अकेले ना छोड़ें अगर बच्चे छोटे हैं तो। इसी के साथ आज की वीडियो का मैं एंड करना चाहूँगी और उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। Thank you so much for watching, thank you so much. आप सब ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, प्यार देते रहिए। थैंक यू, मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye, take care.